Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो हो चुकी है सुबह की शुरुआत। सुबह पाँच बजे से हमारे काम शुरू हो गए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर झाड़ू लगा देते हैं, उसके बाद में बाहर की झाड़ू लगाएंगे और छत पर भी झाड़ू लगानी है। तो हर जगह झाड़ू लगाएंगे क्योंकि सुबह की थोड़ी बहुत ये साफ़ सफाई होती है तो वो सुबह के टाइम ज़रूर ही कर लेते हैं। तो हर जगह पर झाड़ू लगा लेंगे। उसके बाद में जो हमारे और बाकी के काम है, जो भी सुबह के काम होते हैं वो शुरू करेंगे और उससे पहले नहा लेंगे, पूजा पाठ हो जाएगी। उसके बाद में ही चाय नाश्ता और खाना बनाएंगे। तो अब तो जो है ना कि सभी लोग घर पर भी आ गए हैं। जो हमारी ननद जी गई थी मेहमानी में वो भी आ चुकी हैं और देवरानी जी भी आ गई हैं। तो आज सभी लोग जल्दी से ही उठ गए हैं और जो है ना कि हमारे काम जल्दी जल्दी से हो रहे हैं। तो खाना तो हमारा जो है ना कि थोड़ी सी देरी हो जाएगी आज, क्योंकि सभी लोग खाना बनाने में लगे हुए हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम सब्जी को छौंक देते हैं। तो हल्दी मिर्च पीस ली है और आज जो है ना कि आलू टमाटर की सब्जी बनाएंगे। तो कुछ भी सब्जी नहीं थी तो मैंने कहा चलो आज आलू टमाटर की ही सब्जी बनाते हैं। तो सबसे पहले हल्दी मिर्च को भून लेते हैं अच्छे से और उसके बाद में टमाटर डालेंगे। तो टमाटर मैंने कट करके रख लिए हैं। तो सबसे पहले जो काम होता है वो खाना बनाने का ही काम होता है। उसके बाद में आज हम लोग लिपाई का भी काम करेंगे और थोड़ी सी मिट्टी भी लानी है, जहाँ से हम लोग लाते हैं मिट्टी पीली वाली, वहीं से लाएंगे। और उसके बाद में पूरे जो है ना कि आंगन की लिपाई करनी है। तो आज ही लिपाई करेंगे क्योंकि कई बार वहाँ पर की हम लिपाई कर चुके हैं, लेकिन जो है ना कि बारिश की वजह से दोबारा से लिपाई फिर से हमें करनी पड़ रही है। तो आज लिपाई भी करेंगे पूरी आंगन की और हमारी ननद जी हमारे साथ में हेल्प कराएंगे। तो सबसे पहले खाना हम लोगों ने कहा कि चलो बना लेते हैं, उसके बाद में ही लिपाई करेंगे। तो यहाँ पर सब्जी मैंने छौंक दी है और थोड़ा सा पानी डालेंगे जितना हमको ज़रूरत है, क्योंकि रसा वाली सब्जी बनाएंगे। और अब की बार कुछ दिनों से सूखी वाली सब्जी बना रहे हैं तो रसा वाली नहीं बनाई थी, तो आज मैंने कहा चलो रसा वाली सब्जी बनाते हैं और जो है ना कि चावल भी थोड़े से बनाएंगे। और इधर जो है ना कि सब्जी को मैंने छौंक दिया था। उसके बाद में टाइम थोड़ा सा हमें मिल गया था तो मैंने कहा जो बाहर की पुताई बाकी रह गई है पहले बाहर की पुताई कर लेते हैं। उसके बाद में चावल हमारे बन रहे हैं तो रोटियां फिर हम बाद में सेकेंगे, तब तक सिर्फ बाहर की ही पुताई रह गई है तो यहीं की पुताई करनी है। और बाकी की पुताई हो चुकी है, किचन की भी पुताई हो चुकी है और पूरे घर की भी पुताई हो चुकी है। तो जल्दी से मैंने कहा यहाँ की भी पुताई हो जाए, उसके बाद में थोड़ी सी जो साफ साफ सफाई है उसको भी कर लेंगे, क्योंकि पुताई करते समय में जो हमारा मेन गेट है इसका दरवाज़ा जो है ना कि बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है और चूना भी लग गया है, तो उसकी भी साफ़ सफाई करेंगे। और इधर बुआ भी आ गई थी आरब को लेकर, आरोही भी यहीं पर हैं क्योंकि आरोही अभी स्कूल नहीं गई हैं। तो आज किसी जो है ना कि किसी की जयंती थी तो उसी वजह से छुट्टी थी, तो आरोही आज घर पर ही रुकेंगी।
और अब की कई दिनों से आरोही जो है ना कि घर पर ही रुक रही हैं, क्योंकि इनका बिल्कुल भी मन नहीं होता है। जब एक दिन की छुट्टी पड़ जाती है फिर स्कूल जाने का मन नहीं होता है। और इधर पुताई तो मैंने कर दी है, क्योंकि बाहर की पुताई थोड़ी सी ही करनी थी और ये तो हम लोगों ने पहले से ही पुताई कर ली थी अंदर की, तो पुताई मैंने बाहर की कर दी है। और थोड़ी सी पुताई यहाँ थमले की थी वो भी कर दी है। और यहाँ पर जो है ना कि जो हमारा गेट है वो बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है दरवाज़ा, तो इसको मैंने कहा कि थोड़ा सा पानी से धुल देते हैं तो अच्छे से साफ़ हो जाएगा। वैसे तो दीपावली पर दोबारा से धुल देंगे, लेकिन अभी जो है ना कि चूना ताज़ा जो लगा होता है वो जल्दी से नहीं छूटता है, और अगर एक दो दिन लगा रहेगा फिर वो नहीं छूटेगा, और अभी ताज़ा है तो जल्दी से छूट जाएगा, पानी जैसे ही पड़ेगा छूट जाएगा। तो आज ही मैंने कहा इसको अच्छे से साफ़ कर देते हैं। और जो अंदर की पुताई की थी वहाँ पर भी चौकी पर काफ़ी चूना उना फैल गया था, तो वो भी मैंने तुरंत से ही साफ़ किया था। अगर एक दिन के लिए भी अगर ये चपका रहे तो फिर ये छूटता नहीं है पानी डालने से भी। तो आज जो है ना कि एकदम से देखो बिल्कुल साफ़ हो गए हैं, दरवाजे भी हमारे साफ़ हो गए हैं। और जो है ना कि चौखट में भी काफ़ी चूना लग गया था, तो चौखट को भी मैंने कहा साफ़ कर देते हैं अच्छे से, तो चमकने लगेगा दरवाज़ा भी। तो ये बाहर की तो पुताई का काम हमारा हो गया है, क्योंकि धीरे धीरे मैंने कहा ये सारे काम ख़त्म कर लेते हैं तो अच्छा रहेगा। और जो है ना कि त्यौहार के बाद ये सारे काम हो गए फिर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, तो त्यौहार से पहले ही ये सारे काम हम ख़त्म कर लेंगे। और यहाँ की पुताई तो हमारी हो चुकी है, तो आप सभी को दिखाते हैं कि ये मैंने बाहर की अभी पुताई की है और अंदर तो कल उस दिन मैंने शाम को ही की थी, एक दिन पहले ही शाम को मैंने पुताई की थी। और थमले की भी पुताई आज ही मैंने की है, तो अच्छे से अब सूख जाएगा। तो अब घर तो हमारा एकदम से चमक गया है और रसोई भी चमक गई है। तो अब जो बारी है पीछे वाले घर की, पीछे वाले घर में अभी लिपाई का काम <laughs> बाकी रह गया है, तो वहाँ पर आज हम लोग लिपाई करेंगे। और पुताई करने के बाद में यहाँ पर हम आ गए हैं रोटी सेंकने के लिए, क्योंकि रोटियाँ अभी हमारी बाकी रह गई थी सेकने के लिए, तो सारी रोटी हम पतली वाली बनाएंगे। और एक हमारी दीदी हैं राजेश्वरी दीदी, उन्होंने कमेंट किया था कि आप जो है ना कि <laughs> मोटी वाली रोटी बनाती हो तो उसमें पानी नहीं लगाती हो। तो जी दीदी हम पानी नहीं लगाते हैं, बिना पानी की ही रोटी बनाते हैं मोटी वाली, बहुत ही अच्छी लगती हैं। पानी भी लगा लेते हैं कभी-कभी, लेकिन ज़्यादातर हम बिना पानी की ही बनाते हैं, जो हाथ से मोटी रोटी बनाते हैं। और एक हमारी दीदी हैं, उनका नाम तो हमें नहीं पता है, उनके चैनल का नाम है कनिका किचन ब्लॉग्स। तो वो दीदी भी हमारे ब्लॉग बहुत पसंद करती हैं और बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट करती हैं। और एक हमारी भैया हैं अनूप यादव, वो भी हमारे ब्लॉग बहुत देखते हैं, बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट भी करते हैं। तो वो हरदोई से हैं, तो वो बोल रहे थे कि शायद वो दीदी जी हैं तो वो बोल रही थी कि आ, हमारी ससुराल जो है ना कि हरदोई में ही है, आप कहाँ पर रहती हैं? तो जी दीदी, हम जो हमारा ज़िला है वो हरदोई लगता है और हम एक छोटे से गांव से हैं, तो हरदोई तो हमारे यहाँ से थोड़ी दूरी पर पड़ जाती है। तो बहुत अच्छा लगा दीदी। और एक हमारी दीदी हैं विद्या शर्मा, तो वो दीदी भी हमारे ब्लॉग बहुत पसंद करती हैं और बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करती हैं, तो बहुत बहुत धन्यवाद दीदी। और हमारी कई दीदियां हैं जो कि उनके नाम हमें आज लेने हैं ब्लॉग में, क्योंकि हमारी दीदियां बोलती हैं कि हमारे नाम लिया करो तो अच्छा लगता है और हमें भी अच्छा लगता है, तो कोशिश करते हैं कि कुछ दीदियों के अपने नाम लें और कमेंटों के जवाब दें। और जो भी दीदियां हमारी जो है ना कि जिनका नाम हम नहीं ले पा रहे हैं तो उनसे माफ़ी चाहेंगे, अगले ब्लॉग में ज़रूर ही नाम लेंगे। और वो दीदी ये भी कमेंट में उन्होंने लिखा था कि आप जो है ना कि आपका पेमेंट तीसरे चौथे मंथ आता है तो आपके खर्चे कैसे चलते हैं, जो कि दिव्या शर्मा दीदी जी ने हमारी कमेंट किया है। तो जी दीदी, ये तो बात आपकी सही है कि इतने दिन बाद हमारा पेमेंट आता है तो खर्चे हमारे कैसे चलते हैं। तो ऐसा है दीदी कि जब तक हम यूट्यूब पर नहीं थे तब भी हमारे खर्चे चल रहे थे, लेकिन हम हल्के खर्चे करते हैं क्योंकि हमारे पति जो है ना कि और भी काम करते हैं, जैसे कि हमारी दुकान है, तो कोई ज़रूरी नहीं कि हमारा खर्चा जो है ना कि यूट्यूब पर ही निर्भर हो, क्योंकि यूट्यूब का कोई सहारा नहीं। जब तक हमारी कमाई हो रही है, थोड़ी बहुत हो रही है, और हो सकता है कि बिल्कुल ना हो, क्योंकि यूट्यूब का कोई भी भरोसा नहीं है। तो खर्चे जो है ना कि बहुत ही हिसाब से करने होते हैं। और एक हमारी दीदी जी ने कमेंट यह भी किया था कि आपको जो है ना कि इसके अलावा वीडियो बनाने के अलावा और कोई काम नहीं है। मुझे अच्छा भी लगा और नहीं भी अच्छा लगा, क्योंकि उनका कहना, कहने का मतलब है कि और कुछ काम नहीं है। तो वैसे दीदी काम तो हमारे पास बहुत सारे हैं, जैसे कि आप सभी को दिखाते हैं काम, और वीडियो बनाने का भी काम है, क्योंकि ये भी हमारा एक काम ही है। अगर हम ये काम नहीं करेंगे तो जो है ना कि थोड़ी बहुत हमारी इससे कमाई हो रही है वो भी नहीं होगी। तो इसकी वजह से हमें ये काम भी करने पड़ रहे हैं और उसके साथ साथ में हम अपने घर के भी सारे काम कर रहे हैं। जैसे कि हाँ, आप सभी लोग देख रहे हैं कि कितने सारे हम काम करते हैं, वही आप सभी को दिखाते हैं। कोई ये नहीं है कि कोई फालतू का काम करते हैं वो आप सभी को दिखाते हैं। जो भी हमारे घर के काम होते हैं वही हम करते हैं और वही आप सभी को दिखाते हैं। और एक हमारी दीदी जी ने यह भी कमेंट किया था, उस दिन जो हमारा खोया था वो काला पड़ गया था, तो वो दीदी जी यह बोल रही थी कि आपने लोहे की कढ़ाई में खोया बनाया है तो इसी वजह से खोया सारा काला पड़ गया है। तो ऐसा नहीं है दीदी, क्योंकि हम हर चीज़ लोहे की कढ़ाई में ही बनाते हैं। कुछ पता नहीं किस वजह से, हमें तो लग रहा है कि दवाई की वजह से या फिर कुछ और भी कारण हो सकता है, उसकी वजह से खोया हमारा काला पड़ गया है। और एक हमारी दीदी हैं, उन्होंने कमेंट किया है, उनके चैनल का नाम है सूर्या चौहान चौधरी, सूर्या चौधरी, तो उन्होंने कमेंट किया है कि यहाँ पे एक भरोसा बना लो छोटी सी, जिसमें आप सारा जो भी डिब्बे हैं उसमें रख लो छत पर ही, कि आपको ज़्यादा भाग दौड़ ना करनी पड़े। तो सही कहा दीदी, बहुत बहुत धन्यवाद। और आप सभी बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट करते हो, हमें बहुत अच्छा लगता है। और बहुत सारी दीदियाँ हमारी बहुत ही अच्छी अच्छी बातें भी बताती हैं, तो हमें बहुत अच्छा लगता है। और एक हमारी राधा दीदी हैं, वो दीदी भी हमारे ब्लॉग बहुत पसंद करती हैं और बहुत प्यारे प्यारे कमेंट भी करती हैं। एक हमारी शिवानी दीदी हैं, वो दीदी भी हमारे ब्लॉग बहुत पसंद करती हैं और बहुत प्यारे प्यारे कमेंट भी करती हैं। एक और हमारी दीदी हैं, उनका नाम है सरोज यादव, वो दीदी भी हमारे ब्लॉग बहुत पसंद करती हैं और बहुत प्यारे प्यारे कमेंट भी करती हैं। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। और एक हमारी दीदी हैं, उनका नाम है चंद्र किरण, वो दीदी भी हमारे ब्लॉग बहुत पसंद करती हैं और बहुत प्यारे प्यारे कमेंट भी करती हैं। तो उन्होंने कमेंट किया है, शबनम बहन एक बात बोलूं, आप मस्त रंगीन वाली लाल महरूम हरा नीला चूड़ी पहना करो, जो चूड़ी पहने हो वो पुरानी सी दिखती हैं, आप सुंदर दिखती हो तो आप जो है ना कि चूड़ी भी रंग बिरंगी पहना करो तो और भी सुंदर लगोगी, आप पर बहुत ही अच्छी लगेंगी। तो जी दीदी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कोशिश करेंगे कि रंग बिरंगी ही चूड़ी पहने, क्योंकि ये चूड़ी काफ़ी दिनों की रखी थी तो मैंने कहा चलो इनको ही पहन लेते हैं। वैसे भी जो मिट्टी कूड़े के काम इन दिनों में चल रहे हैं तो थोड़ी सी जो चूड़ी होती हैं गंदी सी भी हो जाती हैं, मिट्टी इट्टी लग जाती है, तो उसकी वजह से इनका कलर थोड़ा सा हल्का पड़ गया है। वैसे तो चमक तो मार रही थी, लेकिन इस बार मिट्टी कूड़े के काम बहुत ज़्यादा पड़ गए हैं और लगभग जो है ना कि दो मंथ होने को आ रहे हैं, तब से हम मिट्टी कूड़े के ही काम करने में लगे हुए हैं। फिर भी हमारे काम नहीं ख़त्म हो पा रहे हैं, क्योंकि बारिश बीच में हो गई है, उसकी वजह से दोबारा से ये लिपाई हमको करनी पड़ रही है। तो अब बस यहाँ की जो है ना कि आखिरी लिपाई है, अब हो जाए उसके बाद में पुताई करेंगे। फिर अब जो है ना कि Pili Mitti Se lipai का काम नहीं रहेगा। और आज हम लोग पीली मिट्टी भी लेकर आए हैं, जो कि बुआ भी गई थी और हमारी ननद जी भी गई थी, सभी लोग हम लोग गए थे। तो जो है ना कि सभी लोग लेकर आए हैं, तो मिट्टी भी हमारी आज एक साथ में ही आ गई है। तो वैसे जो है ना कि थोड़ी थोड़ी करके मिट्टी आ पाती है, तो थोड़ी थोड़ी ही लग पाती है। तो आज हम लोगों ने कहा कि चलो सभी लोग चलते हैं और मिट्टी ढेर सारी लेकर आते हैं। तो आज बहुत सारी मिट्टी लेकर आए थे। और यहाँ पर तब तक आरोही आ गई हैं, तो आरोही भी जो है ना कि आज फिर से लिपाई करने में लग गई हैं। तो आज हमने इनको बहुत ज़्यादा डांटा था कि मिट्टी से हाथ जो है ना कि गंदे मत करो, क्योंकि बहुत ज़्यादा कपड़े वपड़े भी गंदे कर लेती हैं। और हमारी दीदी जी ने कमेंट भी किया था कि जो है ना कि आरोही को मिट्टी का काम ना करने दिया करो, क्योंकि बच्चे जो है ना कि पढ़ाई में मन ज़्यादा लगाएं। तो सही कहा दीदी, ले, लेकिन ये बिल्कुल भी नहीं मानती हैं।
तो आज मैंने फिर से इनको डांटा था, फिर यहाँ से मैंने इनको हटा दिया है। मैंने कहा कि मिट्टी नहीं खेलनी है, ना ही मिट्टी से लिपाई करनी है। तो आरोही यहाँ से हट गई हैं और हम लिपाई कर रहे हैं और हमारी ननद जी लिपाई कर रही हैं। और ये मैंने जो है ना कि तुलसी का चौरा भी बना दिया है और इस पर पुताई भी कर दी है, बहुत ही अच्छा अब लग रहा है। और जो हमारा तुलसी का पौधा है वो भी अच्छे से अब चल गया है, एकदम से हरा हरा हो गया है। तो यहाँ पर जो है ना कि अच्छे से हमारा पौधा चल जाएगा और काफ़ी जगह भी मिल जाती है और छत पर इतनी ज़्यादा जगह नहीं मिलती है, तो इसकी वजह से मैंने कहा यहाँ पर बनाते हैं तो अच्छा लगेगा हमारे आंगन में। और अब जो है ना कि भैंस भी यहाँ पर ज़्यादा नहीं बांधी जाती है, थोड़ी बहुत देर के लिए ही बांधी जाती है, उसके बाद में बगिया में ही भैंस रहती है। तो यहाँ पर अब अच्छा भी लगेगा जब लिपाई पुताई हो जाएगी। तो अब जो है ना कि बस इस पर पुताई कर देंगे चिकनी मिट्टी से, जो सफ़ेद वाली मिट्टी होती है, और उसके बाद में लिपाई करेंगे। और इधर आज मैंने कहा कमरे की भी साफ़ सफाई थोड़ी सी कर देते हैं, क्योंकि कई दिनों से तो यहाँ पर ताला मैंने लगा कर रखा था कि जो है ना कि घर में ही रह रहे थे, वहीं के ही सारे काम संभाल रहे थे और वहाँ पर ही लेट रहे थे, तो उसकी वजह से यहाँ पर पोंछा अब की बार मैंने नहीं लगा पाया है। तो आज मैंने कहा पोंछा लगा देते हैं, काफ़ी जो है ना कि धूल मिट्टी हो गई थी, तो पानी आप सभी देख ही सकते हैं कितना गंदा हो गया है। तो मैंने कहा पोंछा अच्छे से लगा देते हैं और बाहर की साइड में थोड़ा सा हम धुल भी देंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा मिट्टी इकट्ठा हो गई है। तो यहाँ की भी साफ़ सफाई हो जाएगी और यहाँ पर भी थोड़ी बहुत जो भी तैयारी करनी है, कमरे की सजावट करनी है, वो भी कर देंगे। तो आरोही के पापा आज बोल रहे थे कि थोड़ी बहुत जो भी सजावट है करनी वो हम कर देंगे, तो मैंने कहा ठीक है। और कई दीदियों ने हमारी कमेंट भी किया है कि यहाँ की भी सजावट करवाओ नए वाले रूम की, तो जी दीदी ज़रूर। और आज के लिए दोस्तों बस यहीं तक। आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। ब्लॉग पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें। कल फिर मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते।